Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे दी ddev plastic industries limited की एनालिसिस करेंगे और इसमें हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीक में एंड प्लस कल के सेशन में किस तरीके से अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड टारगेट ये हम लोग को दिखा सकता है। फिलहाल जो इसकी सिचुएशन है बहुत ही अच्छी बनी हुई है। इसका अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा पास जाके देखेंगे तो अगस्त में इसका, अगस्त के आसपास इसकी यहाँ पे लिस्टिंग हुई है एंड थर्टी सिक्स रुपीज़ पे, एंड उसके बाद ये सीधे ऊपर गया है नाइन्टी टू रुपीज़ पे। तो बहुत ही शॉर्ट टर्म में बहुत ही अच्छा रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है। एक चीज़ को हम लोग याद रखेंगे, थर्टी सिक्स को यहाँ पे नाइन्टी टू बना दिया है, ऑलमोस्ट थ्री, तीन गुना यहाँ पे पैसे बना दिया है, राइट। अभी यहाँ पे क्या है, एक अच्छा खासा रैली निकल चुका है। अगर देखेंगे तो फिफ्टी टू थर्टी सिक्स का एक रेंज बनाया, इसको ब्रेक किया, एक ही कैंडल में बहुत ऊपर चला गया, ठीक है। बहुत ऊपर जाने के बाद उसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आया और लगभग लगभग तीन वीक यहाँ पे ये नीचे गिरा है। फिर से यहाँ पे पहली बार बाइंग हैपनिंग यहाँ पर स्टार्ट हुई है। देख रहे हैं सिक्सटी एट के आसपास फिर से यहाँ पे बाइंग हैपनिंग हम लोग को देखने को मिली है। अभी ये हम लोग को फिर से पोजीशन इसमें कब बनाना चाहिए, देखिए पहले से पोजीशन है उसके लिए भी बात करेंगे, फ्रेश पोजीशन बनाना है उसके लिए भी बात करेंगे, क्योंकि ये दोनों सिनारियो हो सकता है आप लोगों का, राइट। तो अगर आपके पास पहले से पोजीशन है और आपने यहाँ पे सेलिंग नहीं किया है तो अभी भी आपको होल्ड करना चाहिए। क्यों होल्ड करना चाहिए? ये यहाँ पे पोजीशन बना रहा है, कोई भी शेयर इसी तरीके से ट्रेड करता है, बहुत ही अच्छा रिटर्न दे दिया तो नो डाउट यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आएगा, प्रॉफिट बुकिंग होगी, तो लोग यहाँ पे माल बेच के निकले हैं। लेकिन जिस तरीके से ये वाला कैंडल यहाँ पे ग्रीन कैंडल फिर से अगेन बना है, यहाँ पे हो सकता है नेक्स्ट वीक में इसको फॉलो अप मिले और ये फिर से इस लेवल के आसपास जाने की कोशिश करे। कितना तो 92 के आसपास जाने की कोशिश करे। 92 के आसपास अगर आके इन्हीं लेवल्स के मतलब 84 से लेके 92 के बीच में ही अपने आप को ये होल्ड करता है, ठीक है, समझ रहे हैं, होल्ड कर रहा है, यहाँ पे हॉवर कर रहा है, एक रेंज बना रहा है, नीचे नहीं जा रहा है, तो यहाँ पे ब्रेकआउट देने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे। एंड उस केस में हम लोग को अपना एसएल यहाँ पे ट्रेल कर लेना चाहिए एंड वेट करना चाहिए। अगर ब्रेकआउट मिलेगा तो हम लोग ऊपर का जो भी प्रॉफिट होगा उसे लेके जाएंगे, राइट। ये हो गया पहले से किसी के पास पोजीशन बना हुआ है वो क्या कर सकते हैं। और यहाँ पे जब ब्रेकआउट दे रहा होगा, ठीक है, यहाँ पे आने के बाद मान लेते हैं एक दो वीक यहाँ पे टाइम स्पेंड किया एंड उसके बाद ब्रेकआउट दे रहा है, या दो चार दिन यहाँ पे टाइम स्पेंड किया उसके बाद ब्रेकआउट दे रहा है, तो हम लोग उस ब्रेकआउट को प्ले कर सकते हैं। लेकिन वो ब्रेकआउट कैसे प्ले करते हैं वो भी हम लोग को अभी डेली टाइम फ्रेम पे देखेंगे, ठीक है, उसका असल अलग होगा। तो इस तरीके से हम लोग प्लानिंग कर सकते हैं। और जिसके पास यहाँ पे फ्रेश एंट्री जिसको लेना है तो यहाँ पे देखेंगे ऊपर से वीक है, नीचे से वीक है, ठीक है। वीक मतलब यहाँ पे नीचे से टेल दिख रहा है और ऊपर से भी हम लोग को यहाँ पे वीक दिख रहा है इसका। तो यहाँ पे क्या है, इन लेवल्स के आसपास फिर से सेलर्स एक्टिवेट हो जा रहे हैं 84 के आसपास, और यहाँ पे लगभग लगभग नीचे 68 से बायर्स एक्टिवेट है। तो हो सकता है एक वीक और यहाँ पे ये इसके अंदर ही टाइम स्पेंड करे, 84 से लेके सेवेंटी नाइन सेवेंटी सिक्स के बीच में और टाइम स्पेंड करे और यहाँ पे इसके ब्रेकआउट देने के पहले एक वीक यहाँ पे अगर टाइम स्पेंड कर लेता है, इनसाइड कैंडल बना देता है और नेक्स्ट वीक में अगर इसको ब्रेकआउट देता है तो 92 के पास ये जाके रुकेगा। एंड जैसा हमने अभी पहले डिस्कस किया, दो तीन दिन यहाँ पे रुकने के बाद हो सकता है फिर ऊपर की ओर निकल जाए, क्योंकि जैसा कि हमने डिस्कस किया ऑलरेडी एक अच्छा खासा मूव हो चुका है, तो इसको फिर से अगला मूव बनाने के लिए यहाँ पे टाइम स्पेंड करना बहुत ज़रूरी है। हमें नहीं पता एक महीना टाइम स्पेंड करेगा, दो तीन वीक करेगा, कितना करेगा, लेकिन यहाँ पे जितना ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है, अपने आप को रोक के रखता है, तो ये जब ऊपर ब्रेकआउट देगा तो उतने अच्छे तरीके से इसी तरीके का एक दूसरा रैली देखने को हम लोग को मिलेगा और कम से कम ये वन इस टू वन तो हम लोग को देखने को मिलेगा ही। ठीक है, समझ रहे हैं? क्योंकि आप देखिए कंपनी यहाँ पे 36 पे लिस्ट हुई थी, 36 से ये 92 चला गया तो उसका वैल्यूएशन ऑलरेडी बढ़ चुका है। ठीक है, अब उस वैल्यूएशन को जस्टिफाई करने के लिए यहाँ पे टाइम लगेगा, क्योंकि अगर इस तरीके से ऊपर जाता रहेगा तो कंपनी का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जो कि जस्टिफाई नहीं होगा। तो जब जस्टिफाई नहीं होगा तो वो जो लेवल हो जाएगा, वो जो बायर्स के लिए सही लेवल नहीं है, तो सेलर्स अपना माल वहाँ पे बेच के निकलना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि ये जो कंपनी का वैल्यूएशन है उसके बहुत ज़्यादा हो जाएगा। समझ रहे हैं आप बात को? तो ये पॉइंट हो जाता है, इसीलिए यहाँ पे अभी ये थोड़ा दिन टाइम स्पेंड करेगा, हो सकता है ज़्यादा टाइम स्पेंड करें एंड उसके बाद फिर से, इसीलिए बहुत से शेयर होते हैं एक साल यहाँ पे इस तरीके से आके अटक जाते हैं एंड एक दो साल बाद जब ब्रेकआउट देते हैं तो बहुत ही अच्छा मोमेंटम देते हैं। तो यहाँ पे सेम सिनेरियो रिपीट हो सकता है। बहुत ही छोटा शेयर है तो छोटे शेयर के बारे में बहुत ज़्यादा मुझे नॉलेज नहीं है, लेकिन टेक्निकली स्पीकिंग यहाँ पे इस तरीके का यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बन सकता है, राइट। तो हम लोग को थोड़ा सा वेट करना चाहिए यहाँ पे और क्वांटिटी बाई करने के पहले, जिसके पास पोजीशन बना हुआ है और उसके लिए ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है। वन डे टाइम फ्रेम पे अगर इसको देखेंगे तो यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ है, ठीक है। गिरने के पहले यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न क्या बनाया था पहले वो देख लेते हैं। यहाँ पे गिरने के पहले इस तरीके का प्राइस एक्शन पैटर्न यहाँ पे बनाया था और ये यहाँ पे 76 से लेके 88, ठीक है, 76 से लेके 88 मतलब 8 प्लस 4, 8 प्लस 4 मीन्स 12 रुपीज़ ऊपर था, तो यहाँ से 12 अगर नीचे जाएगा तो 60, लगभग लगभग 6 इधर एंड 6 उधर, मतलब 64 के आसपास पास का हम लोग को यहाँ पे टारगेट दिखाना चाहिए था और ये 65 के आसपास से ऊपर की ओर निकल गया है। अभी ऊपर जाने के बाद ये लेवल इसके लिए हर्डल का काम करता, तो यहाँ पे एक बार और यहाँ पे एक दिन टाइम स्पेंड करके इसके ऊपर फिर से निकल चुका है। तो अगर यहाँ पे 84 का ये ब्रेकआउट देता है तो ये 88 को पहले टच करेगा एंड टच करने के बाद जैसे ही 92 टच करेगा, हमने जो बात किया एक दो तीन दिन अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके फिर से ब्रेकआउट देता है तो 92 के आसपास हमारा ब्रेकआउट के आसपास एंट्री होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। ए ये जो यहाँ पे लेवल है 88 का, यहाँ पे या फिर एक दो रुपये का स्टॉप लॉस लगा के ब्रेकआउट प्ले कर सकते हैं और कम से कम यहाँ पे जब ब्रेकआउट होगा तो 84 से 92, ठीक है, तो यहाँ पर 6 प्लस 2 8 रुपीज़ का हम लोग को ऊपर टारगेट लगाना चाहिए। यहाँ फिर दो रुपीज़ का रिस्क लिया है तो कम से कम चार रुपये का यहाँ पे प्रॉफिट हम लोग को यहाँ पे ऊपर की ओर लेके जाना चाहिए। इस तरीके से हम लोग अपनी यहाँ पे प्लानिंग कर सकते हैं।
नीचे की ओर बात करेंगे अगर तो नीचे की ओर देखेंगे अगर यहाँ पे फिर से नीचे गिरने आएगा 76 के आसपास तो ये लेवल, ये जो कैंडल है इसकी क्लोजिंग जो है ये 76 के आसपास हुई है, ठीक है। तो ये सबसे पहले अगर नीचे आएगा तो 76 के आसपास रुकेगा, एक दो फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम का ये पे यहाँ पे दो चार कैंडल बनाएगा, अगर सस्टेन नहीं कर पाता तो नीचे आएगा एंड फिर यहाँ पे 72 के लेवल्स के आसपास से फिर से बाइंग हैपनिंग होगी। यहाँ पे जब आके फिर से रुकेगा, ठीक है, क्योंकि इन लेवल्स में बायर्स ज़रूर ट्राई करेंगे, क्योंकि एक ऐसा लेवल है जिसको बायर्स यहाँ पे मुश्किल से ब्रेक करके ऊपर गए हैं। देखिए यहाँ पे चार दिन, यहाँ पे पाँच दिन टाइम स्पेंड करने के बाद 72 के लेवल्स को यहाँ पे बायर्स यहाँ पे ब्रेक किए हैं। तो जब ऊपर से 72 के आसपास आएगा तो बायर्स इन लेवल को बहुत ही अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट करेंगे, इसको होल्ड करने की कोशिश करेंगे और इसके नीचे नहीं जाने देंगे। इसीलिए शेयर रुकता है, यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाता है। अगर यहाँ पे फिर से ऊपर की ओर निकल जाता है तो ये फिर से 84 को टच करेगा और ऊपर की ओर निकलेगा। लेकिन अगर यहाँ पे बायर्स फेल होते हैं तो फिर से 68 के लेवल के आसपास आ जाएगा एंड 68 के आसपास आएगा तो बहुत दिनों बाद आएगा, तो फिर से यहाँ से एक बाइंग हैपनिंग हो सकती है। तो इसी तरीके से ये जो चैनल है, ये जो साइकिल अपने आप को रिपीट करता रहता है और हम लोग को प्राइस एक्शन पैटर्न दिखता रहता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। And thank you for asking for this video. Thank you.